पठान बॉयकॉट के लिए बेशर्म रंग ही काफी है, कहानी तो फिर दूर की कौड़ी है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bollywood Dome पर। आशा करता हूं आप सभी ठीक होंगे। तो दोस्तों आगाज हो चुका है, आ रही है पठान। कुछ समय पहले इसका टीजर आया था जिसमें कि शाहरुख खान की हाइट जॉन अब्राहम से ज्यादा बताई गई थी। पता नहीं वो कौन से शाहरुख खान थे जिनकी की हाइट जॉन अब्राहम से ज्यादा थी। अब एक बार फिर से इस गाने में उनके सिक्स पैक एप्स जो है वो जॉन अब्राहम से ज्यादा लग रहे हैं। पता नहीं मेकर्स कहाँ से ऐसे शाहरुख खान को लेकर आए हैं जिसके कि जॉन अब्राहम से सिक्स पैक भी ज़्यादा है और फिर क्या बोलते हैं कि हाइट भी ज़्यादा है। वहीं अगर बात की जाए दीपिका पादुकोण की, तो दीपिका पादुकोण अभी तक उनकी लास्ट फिल्म गहराइयां की गहराइयों से बाहर नहीं निकल पाई है। खैर जो भी हो, इन सब में इन दोनों की कोई गलती नहीं है, इनसे ये सब करवाते हैं मेकर्स। तो मेकर्स के लिए मैं कहना चाहूंगा कि भैया ऐसे कैसे चलेगा। वहीं अगर बात की जाए सॉन्ग राइटर साहब की, तो सॉन्ग राइटर साहब का तो क्या ही कहना, उन्होंने तो कमाल ही कर दिया है। ऐसा गाना, ऐसा गाना तो हमने इसके पहले आज तक सुना ही नहीं था। हाँ, कव्वाली जरूर सुनी थी, लेकिन ये गाना सुनने के बाद ये लग रहा है कि उस कव्वाली के साथ में भी पता नहीं क्या ही कर दिया है। अब अगर बात की जाए शाहरुख खान की, तो भैया ऐसा है कि आप हुडी, मास्क और चश्मा नहीं कंबल ओढ़कर भी मंदिर जाएंगे तो लोग आपको पहचान लेंगे। क्यों? क्योंकि आपने समय गलत चुना है। इस समय आपकी पिक्चर आने वाली है पठान, और इस समय पर हर किसी की आपके ऊपर पैनी निगाह बनी हुई है। आप एक कदम गलत उठाओगे और आपके खिलाफ में कैंपेन जारी कर दिए जाएंगे। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आपने मंदिर जाकर गलती कर दी, लेकिन आपने समय गलत चुना है। वहीं पर साथ ही में आपके मित्र यानी कि आमिर खान इसी इन्हीं सब चीज़ों को लेकर पिछले तीन चार दिनों से चर्चाओं में बने हुए हैं। उनके भी उनकी एक्स वाइफ किरण राव के साथ में कुछ तस्वीरें वायरल हो रही है जिसमें वो पूजा पाठ और आरती वंदन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर आपके पूजा पाठ ना ही आमिर खान के, ना ही शाहरुख खान जी के पूजा पाठ करने से, ना ही मंदिर जाने से किसी को भी कोई दिक्कत नहीं है। आपको मंदिर में जाना दिया जाता है, आपको पूरी सुविधाएं दी जाती है, हर इज्जत सम्मान के साथ में आपको मंदिर ले जाया जाता है। लेकिन दिक्कत यह है कि अगर आज से कुछ समय पहले तक की अगर मैं बात करूं तो जब भी आप लोगों की कोई भी फिल्म आती थी तो आप मंदिर नहीं कहीं और जाते थे, और इसी कारण की वजह से ये सारी बातें की जा रही है, क्योंकि आपने समय गलत चुन लिया है। तो चलिए जरा आप संक्षिप्त में जान लेते हैं कि और क्या कुछ है इस गाने में हमारे लिए। आखिरकार शाहरुख की अपकमिंग फिल्म पठान का पहला गाना besharam rang लॉन्च हो ही गया है। गाने को जैसा ट्रीटमेंट दिया गया है, चाहे वो शाहरुख के फैंस हो या फिर दीपिका के चाहने वाले हो, दोनों के ही होश उड़ गए होंगे। शाहरुख और दीपिका के बीच में जैसी केमिस्ट्री गाने में देखी जा रही है, तमाम मूवी बफ और क्रिटिक्स इस गाने की शान में कसीदे पढ़ने से खुद को रोक नहीं पा रहे हैं। गाने को लेकर तमाम बातें हो सकती है, भांति भांति के तर्क दिए जा सकते हैं, लेकिन गाना देखने के बाद ये कहना कहीं से भी गलत नहीं है कि गाना ठीक वैसा ही है जैसा आज के युवा को चाहिए होता है। मतलब गाने में समुंदर है, बीच है, लड़कियां है, शराब है, डीजे है और बेयर चेस्ट में शाहरुख खान है, गोल्डन मोनोकोनी बिकनी में दीपिका पादुकोण है, ऊपर से कमर को थिरकने के लिए मजबूर करने वाला म्यूजिक है। हमारे बीच ऐसे तमाम लोग हैं जिनके की होश इतने एलिमेंट देखने के बाद उड़ गए होंगे और वो इस गाने को हिट मान लेंगे। तो क्या सच में ये गाना हिट है? क्या गाना हिट है? आगे कुछ बात करने से पहले आइए शाहरुख खान और दीपिका की फिल्म पठान के अभी अभी लॉन्च हुए गाने के बोल पर एक नजर डाल लेते हैं, क्या पता विषय समझने में आसानी हो जाए। गाने में सॉन्ग राइटर की कल्पना कुछ यूं है: हमें तो लूट लिया मिलके इश्क वालों ने, बहुत ही तंग किया अब तक इन ख्यालों ने, नशा जो चढ़ा शरीफी का उतार फेंका है, बेशर्म रंग कहाँ देखा है दुनिया वालों ने। अब जबकि ये गाना हमारे सामने आ गया है और इसे लेकर सोशल मीडिया पर तमाम किस्म के बज है, तो जब हम गाने के बोल पर गौर करते हैं तो हमें कुछ भी नया दिखाई नहीं दे रहा है। मतलब शाहरुख की फिल्म थी, बड़ा बजट था, गाने में बिकनी में सिजलिंग दीपिका पादुकोण थी और गाने का सॉन्ग राइटर मानसिक रूप से इतना गरीब था कि उसे गाने के लिए कुछ शब्द ही नहीं मिले। गाना सुनने के बाद हैरान होने जैसा कुछ नहीं है। दरअसल जैसा कि हालिया दौर में बॉलीवुड का दस्तूर रहा है, ये गाना भी कॉपी हुआ है। हम ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहे हैं कि गाना लिखने वालों ने गाने के एक एक शब्द को कॉपी कर लिया है, लेकिन इस गाने को लिखने के लिए सॉन्ग राइटर ने इस्माइल आज़ाद कव्वाल पार्टी की दशकों पुरानी उस कव्वाली हमें तो लूट लिया मिलके हुस्न वालों ने, गोरे गोरे गालों ने और काले काले बालों ने को चुना है, जिसके बोल ओरिजिनल से लेकर रिमिक्स तक किसी भी रूप में हमारे सामने क्यों ना आ जाए, हम अपने आप को थिरकने से नहीं रोक पाते हैं। ठीक है कि पठान के मेकर्स और शाहरुख खान और दीपिका को भी इस गाने को हॉट ट्रीटमेंट देना था, लेकिन क्या उसके लिए एक बेहतरीन कव्वाली का कबाड़ा करना और इस रूप में उसे पेश करना जरूरी था? क्या गाना लिखने से लेकर गाने वाले तक अब इतने क्रिएटिव नहीं रह गए हैं कि वो अपनी कलम कुछ ऐसी चलाए कि उनका लिखा गाना हमें तो लूट लिया मिलके हुस्न वालों ने की तरह अमर हो जाए? बॉलीवुड से अगर हमें इन सवालों का जवाब मिल गया तो बहुत अच्छी बात है, और अगर इतने अहम मसले पर भी बॉलीवुड चुप हो जाता है या फिर उसे सांप सूंघ जाता है तो स्थिति कई मायनों में गंभीर है। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि अपकमिंग पठान का चर्चित गाना बेशर्म रंग अच्छा है कि खराब है। हम बस यहाँ सवाल कर रहे हैं कि जब इतनी बड़ी फिल्म का गाना बन रहा था तो चाहे वो इस गाने को लिखने वाले हो या फिर गाने वाले हो, किसी ने भी खुद आगे आकर इसकी निंदा क्यों नहीं की। विषय बहुत सीधा है, अगर हमें तो लूट लिया मिलके हुस्न वालों के जरिए हमें इस्माइल आज़ाद कव्वाल पार्टी की चर्चित कव्वाली ही सुननी थी तो विकल्प हमारे पास कई मौजूद थे। हम उसी कव्वाली को दोबारा सुन सकते थे, कई रिमिक्स इंटरनेट पर मौजूद थे, उन्हें देख सकते थे। ऐसे में इस गाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। वाकई में ये चीज़ समझ से परे है कि जिस हिसाब से इन दिनों गाने आ रहे हैं, कोई भी निर्माता निर्देशक कुछ नया क्यों नहीं कर पा रहा है। आखिर क्यों हम आज भी अपनी फिल्मों को चमकाने के लिए पुरानी फिल्मों और उन फिल्मों के दिखाए गए गानों के मोहताज है। पठान के नए गाने बेशर्म रंग के सामने आने के बाद एक बड़ा वर्ग संस्कारों की दुहाई दे रहा है। संस्कृति की बात करते हुए इस गाने को गाने के नाम पर फुहड़ता बता रहा है और बॉयकॉट की मांग कर रहा है। ऐसे में हम इतना जरूर कहेंगे कि अगर पठान के बॉयकॉट के लिए जनता इतनी आतुर है तो फिर उसे किसी और चीज से पहले गाने को मुद्दा बनाना चाहिए। हो सकता है कि जनता का मूड देखकर पठान और इसके इतर फिल्म मेकर को इस बात का एहसास हो कि फिल्म के साथ में अब ये वक्त आ गया है कि अब उन्हें गानों पर भी ध्यान देना होगा। अंत में हम ये बात कहकर अपनी बातों को विराम देंगे कि पठान के बेशर्म रंग के जरिए मेकर्स और शाहरुख खान ने दिल तोड़ा है और इसकी जितनी निंदा की जाए वो कम है। तो दोस्तों देखा आपने, एक बड़ा बजट होने के बाद, एक बड़ा स्टार होने के बाद, एक बड़ी एक्ट्रेस होने के बाद और अच्छा खासा सेट होने के बावजूद भी इस तरह से एक पुराने गाने को जो कि अमर हो चुका है, जो कि हमारे सामने कभी भी आता है तो हम उस गाने को दोहराने लगते हैं, उस गाने को उठाया और उसका कबाड़ा कर दिया। तो क्या शाहरुख खान की मूवी से भी अब ऐसी ही उम्मीद की जा सकती है? क्या चार साल पहले आई उनकी जीरो की तरह अब ये मूवी भी उसी तरह से फिसड्डी साबित हो सकती है? जो भी हो आपकी राय कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए।